फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ बहुती टेस्टी पराठी की रेसिपी शेयर करूँगी आज हम बनाएंगे अचारी मिस्सा पराठा जिसे आप यकीन मानिए एक बार खाएंगे न तो बार बार बनाएंगे और उंगलियां चाटते ही रह जाएंगे और साथ ही मैं जो इसके स्टफिंग होगी उसको आप अराम से तीन से चार देन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं तो अगर आपको बहुत सारे लोगों के लिए पराठा बनाना है तो आप इसे पहले से भी बना कर रख सकते हैं यहां पर देखिए हमने बेसन लिया है लगबक चार चमच बेसन है इस किसी खुश्बू आने लगी अब हम कुछ ड्राय मसाले लेंगे जिसमें मैंने यहां पर साबुत धनिया लिया है साबुत सौफ ली है और जीरा लिया है इन सब को हम दर दरा सा कूट लेंगे आप अगर फ्रेश मसाले को कूटेंगे तो ज्यादा बैटर रहेगा अगर मैंने 1,5 चमच घी डाला है उसमें लगब' एक चमच ही मैंने ओइल डाला है ऊइल आपके पास नहीं हो तो तो आप कोई और cooking oil डाल सकते हैं, यहाँ पर मैंने उसमें थोड़ी सी कलोंजी डाली है, हींग डाली है, और साथ में जो हमने dry masala पीसा था, उसको mix कर लिया है, उसके बाद हम यहाँ पर बेसन को mix कर लेंगे, और इन सब को आपस में बहुत अच्छे से इस तरीके से प्रैस कर अब मैं यहाँ पर आदा चमच नमक डालूंगी, आदा चमच अमचूर पाउडर डालूंगी, और थोड़ी सी यहाँ पर कसूरी मेथी डाली है, अगर आपके पस कसूरी मेथी नहीं हो, फ्रेश धनिया हो, तो आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप स्टोर करके स्टुफिंग भर दी है, और उसे अच्छे से सील पैक कर देंगे, अब यहाँ पर कई लोगों की शिकायत होती है, कि हम स्टुफड परांथे बनाते हैं, तो मारा मसाला बाहर निकल आता है, तो देखें, आपको उसमें क्या करना है, आप किसी भी तरीके के परांथे बिल्कुल भी आपके परांटे फटेंगे नहीं और बिल्कुल भी मसाला बाहर नहीं आएगा, आप देखें इस तरीके से तवे पर अब इसे उलट पलट कर अच्छे से से लें, पहले आप बिना घी लगाए, दोनों तरफ से एक अच्छे से पचा लें, देखें कितने अगर आप पहले इसको अच्छे से पचा लेंगे न तवे पर, तो ये अंदर से कच्छा भी नहीं रहता है, और अच्छे से फूल भी जाता है, और उसके बाद दोनों तरफ से घी लगाकर इसे क्रिस्पी सेखें, अगर आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट खाना पसंद करत हैं, या फिर अगर आप ट्रैवलिंग के लिए जा रहे हैं, तो भी नहीं बना कर रकर लेकर जा सकते हैं, यह खराब नहीं होते हैं, यहां अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज एक लाइक जरूर से कीजिए, देखें कितने अच्छे से ये पूरे मे फैला हुआ है ना मसाला, और यह बहुत ही यम्मी लगते हैं, धही के साथ या अच्छार के साथ, आपको जिससे भी अच्छे लगें, आप एंजॉय करें और एक बार जरूर से बनाएं, और हाँ अगर आप पहली बार मेरी वीडियो को वाच कर रहे हैं, तो मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, और साथ में पास में दिख रहे ही बैल आइकन को प्रेस करके उस पर आल पर टिक करें, तो बाबाई, मिलते हैं अपनी और नई वीडियो के साथ,